नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का Suhana Free classes में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग सकुशल होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं आज आप सभी लोगों के सामने उपस्थित हूँ हिस्ट्री के, यानी भारतीय इतिहास के जो है टॉप 25 एमसीक्यू प्रश्नों को लेकर, वो भी फुल व्याख्या के साथ। मेरे प्रश्न जरूर 25 रहते हैं, लेकिन व्याख्या सहित वो कम, कम से कम 50 प्लस प्रश्नों का संग्रह बन जाता है। और जो भी बच्चे जो है भारतीय इतिहास की प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए, जैसे T G T, P G T, G I C, NET, J R F, K V S, L T grade, वह सभी बच्चे मेरी वीडियोस को देख सकते हैं और अपनी तैयारी को और भी मजबूत बना सकते हैं। और Suhana Free classes में आपकी फ़ाइन आर्ट और POLITICAL SCIENCE और हिस्ट्री तीनों की प्रिपरेशन करवाई जाती है। मैंने आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट बना दी है, आप लोग जो है जाकर चेकआउट कर सकते हैं और मेरी वीडियोस को देख सकते हैं। और आप लोगों के लिए के इतने प्यार और सपोर्ट के लिए मेरी तरफ से धन्यवाद। और आज हमारा विषय क्या है बच्चों? आज हमारा विषय है सैंधव सभ्यता। क्या है विषय? सैंधव सभ्यता, जिसे हम सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहते हैं और हड़प्पा की भी सभ्यता कहते हैं। तो आइए अब हम अपने टॉपिक की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा टॉपिक क्या है बच्चों? सैंधव सभ्यता। और यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न देखिए पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी संभवतः भारत में, कहाँ पे भारत में प्रयोग की जाने वाली प्रथम धातु थी? आपको प्रथम धातु बताना है। और यह आपका प्रश्न यूपी टीजीटी 2016 में पूछा गया है। तो आपको करेक्ट आंसर बताना है कि भारत में प्रथम धातु प्रयोग की जाने वाली कौन सी थी। और यहाँ चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, लोहा है, तांबा है, सोना है, चांदी है। तो बताइए आपको क्या लगता है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर है बच्चों बी, तांबा। बी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है, तांबा ही एकदम करेक्ट आंसर है। यही जो है भारत में प्रयोग की जाने वाली क्या थी? प्रथम धातु थी। तो तांबा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आइए अब हम अपनी व्याख्या को थोड़ा देख लेते हैं, जिससे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। भारत में धातु के प्रयोग का सबसे प्राचीन साक्ष्य पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में स्थित मेहरगढ़ नामक स्थल से प्राप्त हुआ है। तो यहाँ से पहला प्रश्न आपके बनने की संभावना है और यहाँ से एक और प्रश्न आपका बन सकता है। यहाँ से पूछा जा सकता है कि कहाँ से भारत में धातु के प्रयोग करने के प्राचीन साक्ष्य मिलते हैं। ऊपर पूछा था कि जो है कौन सा धातु, यहाँ पर पूछा जा सकता है कि कहाँ पे, का, किस स्थल पे प्राचीन साक्ष्य मिले हैं। तो अगर पूछा जाए और आपको चार ऑप्शन दिए जाए तो आप बताइएगा पाकिस्तान के बलूचिस्तान यानी मेहरगढ़ नामक स्थल से जो है प्राचीन साक्ष्य मिले हैं धातु के प्रयोग करने के। तदुपरांत प्राक सैंधव संस्कृतियों में तांबे कांसे के प्रयोग के साक्ष्य मिले। प्राक सैंधव का मतलब बच्चों आप लोग समझते हैं? प्राक सैंधव का मतलब होता है जो सैंधव सभ्यता से भी पहले की जो सभ्यताएं थी, सिंधु घाटी सभ्यता की जो पहले की भी सब, उससे पहले की सभ्यताएं जो रहती थी, तो वहाँ पे जो हमें क्या मिले, तांबे कांसे के प्रयोग के साक्ष्य मिले, एविडेंस मिले हैं।
लेकिन धातुओं विशेष रूप से तांबे और कांसे का पर्याप्त मात्रा में उपयोग सबसे पहले सैंधव संस्कृति के लोगों ने किया था। लेकिन जो इस धातुओं का सबसे ज़्यादा विशेष रूप से जो पर्याप्त मात्रा में अपनी दिनचर्या में उपयोग में लाने वाले कौन थे? सैंधव सब संस्कृति के लोग थे, यानी सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे। इन्हीं लोगों ने तांबे एवं कांसे का पर्याप्त मात्रा में उपयोग किया था। अतः स्पष्ट है कि भारत में प्रयोग की जाने वाली धातु क्या थी? तांबा थी, तांबा। चलिए आइए हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा दूसरा प्रश्न यहाँ देखिए आ गया। हमारा दूसरा प्रश्न है कि सिंधु घाटी सभ्यता का उद्वाचन अभी तक नहीं किया गया है, निम्नलिखित कारणों पर विचार करें। तो सिंधु घाटी सभ्यता का अभी तक उद्वाचन नहीं किया गया है और नीचे जो है आपको तीन कारण दिए गए उन पर विचार करना है। पहला कारण क्या है? उनकी भाषा के बारे में कोई जानकारी नहीं है। दूसरा, अभिलेखों की छोटी लंबाई और तीसरा है द्विभाषा लेखों की अनुपस्थिति। ठीक है, यहाँ तीन कारण आपको दिए गए हैं और आपके यहाँ चार ऑप्शन पूछे गए हैं। पहला है केवल एक सही होगा, या दूसरा ऑप्शन है एक और दो दोनों सही है, तीसरा ऑप्शन है एक और तीन सही है, या एक दो और तीन तीनों सही है। और यह प्रश्न आपका यूपी टीजीटी 2016 में पूछा गया है, आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो सोचिए, इसका कारण दिए हैं गए उस पर विचार करना है, आपको बताना है इन तीनों में से कौन सा सही है। आपका सही आंसर है डी, तीनों के तीनों आपका बिल्कुल सही आंसर है। डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वन टू थ्री। यहाँ देखिए हम कारण देखिए उनकी भाषा के बारे में सिंधु घाटी सभ्यता जो सैंधव सभ्यता है हमें कोई जानकारी नहीं। साथ ही साथ अभिलेखों की छोटी लंबाई भी है और साथ ही साथ द्विभाषा लेखों की अनुपस्थिति है। ठीक है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है आपका। आइए अब हम जरा इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि त्रिक्षारों वाली है, चित्राक्षरों वाली है। कैसी? चित्राक्षरों वाली है, यानी जो उनकी लिपि थी उस पर चित्र चित्राक्षरों से मतलब क्या है, चित्र बने हुए रहा, रहा करते थे, जो कि यहाँ से प्राप्त मुहर, मोहरों यानी कॉइन्स, मृदभांडों, ताम्र गुटिकाओं आदि पर मिलती है। तो जो ये चित्र जो है आपके कहाँ कहाँ पर बने, मोहरों पे बने हैं, मृदभांडों पे बने हैं और ताम्र गुटिकाओं पर मिलते हैं ये चित्राक्षरों वाली लिपि। परंतु अभी तक इसे पढ़ा नहीं जा सका है। हमें मिली तो है लेकिन जो है अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। सिंधु घाटी सभ्यता का उद्वाचन अभी तक नहीं हो पाने के कारणों में उनकी भाषा के बारे में कोई जानकारी उपलब्ध ना होना, अभिलेखों का छोटा होना तथा किसी भी द्विभाषिक लेख का ना मिलना शामिल है। तो हमें मिली तो है सिंधु घाटी सभ्यता के चित्राक्षरों वाली लिपि, लेकिन उसको अभी तक ना पढ़ा जा सका है और साथ ही साथ उसके अब लेख भी छोटे और ना ही द्विभाषिक लेख हैं, इसीलिए जो है उसको को पढ़ने पढ़ा नहीं जा सका है। ठीक है बच्चों, यहाँ तक आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए अब हम अपने तीसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा तीसरा प्रश्न क्या है? हड़प्पा सभ्यता के निम्नलिखित में से किस नगर, यहाँ आपके चार नगर दिए हुए गए हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से किस नगर में चिनाई के कार्य, किसके? चिनाई के कार्य में, चिनाई के कार्य में तच्छित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था। किसका? कच्ची ईंटों के साथ। यहाँ चार ऑप्शन आपके दिए गए हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, धौलावीरा। इन चारों में से आपका करेक्ट आंसर क्या होगा आपको ये बताना है। चिनाई के कार्य में तच्छित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था। तो आपका करेक्ट आंसर क्या है? डी, धोलावीरा। धोलावीरा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहीं पर आपका जो है चिनाई के कार्य में तच्छित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था। और जो है यह आपका जो है यूपी टीजीटी 2016 में पूछा गया प्रश्न है। अगर आपसे कोई पूछे तो धोलावीरा करेक्ट आंसर है आपका। इस चलिए अब हम इसकी व्याख्या को देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा। धौलावीरा गुजरात के कच्छ ज़िले में स्थित महत्वपूर्ण हड़प्पाई स्थल है। तो यहाँ से एक प्रश्न आपका और बन सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि धौलावीरा जो है कहाँ पर स्थित है? धौलावीरा कहाँ पर स्थित है? तो धौलावीरा आपके गुजरात के कच्छ ज़िले में स्थित है। कहाँ? गुजरात के कच्छ ज़िले में। इस स्थल की खोज वर्ष 1967 से 1968 में जगपति जोशी ने की थी। यहाँ से आपका बच्चों दूसरा प्रश्न बन सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि धौलावीरा की खोज किस सन में हुई, तो आप बताइएगा 1967 से 1968। और किसने की यह भी पूछा जा सकता है, तो बताइएगा जगपति जोशी जी ने की थी। धौलावीरा नगर में चिनाई के कार्य में तच्छित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था। और धौलावीरा से अनेक जलाशयों के तथा त्रिस्तरीय नगर योजना के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। तो धौलावीरा से आपको क्या मिलते हैं? जलाशयों के प्रमाण मिलते हैं। यहाँ से आपके चौ तीसरा प्रश्न सॉरी बन सकता है कि धौला ऐसी कौन सी जगह है जहाँ से हमें जलाशयों के प्रमाण मिले, तो आप बताइएगा कि हमें धौलावीरा से जलाशयों के प्रमाण मिले। और धौलावीरा ही एकमात्र ऐसा नगर है जहाँ से हमें त्रिस्तरीय नगर योजना के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे त्रिस्तरीय नगर योजना के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए, तो बताइएगा धौलावीरा से। यहाँ देखिए कि धौलावीरा किस की विशेषता क्या थी, यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है, तो बताइएगा धौलावीरा की जल प्रबंध की जो व्यवस्था थी क्या थी, अद्वितीय थी। तो यहाँ से आपका पहला प्रश्न बनता है कि धौलावीरा कहाँ है, तो बताइएगा गुजरात के कच्छ में। कब इसकी खोज हुई, तो 1967 से 1968 में किसने की, जगपति जोशी जी ने की। और जो है ये यहाँ पर क्या मिलते हैं हमें, जलाशय मिलते हैं। और पांचवा यहाँ पर क्या है, त्रि स्त्री नगर है। और छठवां आपका क्या है कि यहाँ की जल प्रबंध क्या थी, अद्वितीय थी। देखिए आपको एक प्रश्न में कई प्रश्न मिल गए। आइए चलिए हम अपने चौथे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा चौथा प्रश्न है कि हड़प्पा सभ्यता में निम्न में से किसकी जानकारी नहीं थी? यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कि निम्न में से आपको किसकी जानकारी नहीं थी। ठेकली की नहीं थी, कुआँ की नहीं थी, नहर की थी नहीं, या कुएँ पर पुल्ली की न, न, नहीं थी। और यह प्रश्न आपका जो केवीएस है ना बच्चों, केवीएस और पीजीटी परीक्षा 2018 में पूछा गया आपका प्रश्न है। केवीएस पीजीटी 2018 आपको चार ऑप्शन दिए, आपको बताना है करेक्ट आंसर क्या होगा। बताइए बच्चों सही आंसर क्या है? आपका सही आंसर है डी, कुएँ पर पुली होती है ना, कुएँ पर ऐसे पुली, डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसके बारे में हड़प्पा सभ्यता की जान के लोगों को जानकारी नहीं थी, बाकी नहर की जानकारी थी। नहर की कैसे, जब धौलावीरा में हमें जलाशय जलाशय मिले और वहाँ जल प्रबंध उसकी विशेषता है, तो नहर की क्यों नहीं जानकारी होगी। कुएँ की जानकारी थी और ठेकली की भी जानकारी थी, लेकिन कुएँ पर पुल्ली की जानकारी नहीं थी हड़प्पा सभ्यता के लोगों को। यहाँ देखिए हम इसकी जो है थोड़ी व्याख्या को देख लेते हैं। हड़प्पा सभ्यता कृषि पर आधारित अर्थव्यवस्था थी। यहाँ से पहला प्रश्न आपका बन सकता है, आपसे कोई पूछ सकता है कि हड़प्पा सभ्यता कैसी अर्थव्यवस्था थी, तो आप बताइएगा कि हड़प्पा सभ्यता किस पर आधारित थी, कृषि पर आधारित थी। किस पर? कृषि पर आधारित थी सिंधु घाटी की सभ्यता। यहाँ के निवासियों का मुख्य पेशा क्या था? कृषि था। इसकी उर्वरता का मुख्य कारण बिंदु सिंधु नदी में हर वर्ष आने वाली बाढ़ थी। तो जो है जो वहाँ के लोग कृषि किया करते थे, तो वहाँ के कृषि का उर्वरता का मुख्य कारण क्या था? क्योंकि सिंधु, यहाँ से दूसरा प्रश्न बन सकता है, तो बताइएगा सिंधु नदी में जो हर वर्ष बाढ़ आया करती थी उसकी वजह से जो है वहाँ के जो आसपास की ज़मीनों की उर्वरता और भी ज़्यादा क्या हो जाती थी, बढ़ जाया करती थी। इसलिए वहाँ के लोग ज़्यादातर कृषि पर आधारित थे। और यह बाढ़ जलोढ़ मिट्टी को बहा कर लाती थी, जो कि भूमि को उर्वर, किस मिट्टी को बहा कर लाती थी? जलोढ़ मिट्टी को बहा कर अपने साथ लाती थी, जो कि जो भूमि है उसको उर्वर बना दिया करती थी जलोढ़ मिट्टी। फिर आपका है कि कृषि उपकरण प्रस्तर एवं कांस्य के बने होते थे। तो यहाँ से तीसरा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि जो कृषि उपकरण, जो कृषि में काम लाने वाले जो उपकरण रहा करते थे वो किससे बने होते थे? तो आपके प्रस्तर से बना हुआ करते थे और कांस्य के भी बने हुए करते थे। जैसे क्या क्या था? हल था और कुदाल था। फिर मोहनजोदड़ो, यहाँ देखिए, और फिर देखिए मोहनजोदड़ो एवं बनावली से मिट्टी के हल के खिलौने का प्रारूप मिला है। यहाँ से देखिए बच्चों आपका एक प्रश्न और बन सकता है कि कहाँ से मिट्टी के हल के खिलौने का प्रारूप मिला है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आप बताइएगा। यहाँ पर देखिए एक प्रश्न और बन सकता है, मोहनजोदड़ो एवं बनावली से हमें मिट्टी के हल के खिलौने के प्रारूप मिले हैं, ठीक है ना बच्चों। अब फिर यहाँ देखिए सिंधु सभ्यता के किसी भी पूरा स्थल से नहरों से सिंचाई के प्रमाण सोतुरगई यानी अफगानिस्तान मिले हैं। यहाँ से आपका दूसरा प्रश्न बन सकता है और आपसे पूछा जा सकता है कि सिंधु सभ्यता के किस पुरा स्थल से नहरों से सिंचाई, नहर का इस्तेमाल करके जो सिंचाई की जाती है उसके प्रमाण कहाँ से मिले हैं? अगर आपसे पूछा जाए तो आप बताइएगा कि जो सुरतुगई है अफगानिस्तान में, वहाँ से हमें जो है नहरों से सिंचाई करने के क्या मिले हैं, साक्ष्य मिलते हैं, प्रमाण मिलते हैं। अब आगे देखते हैं, कृषि कार्य के लिए नदियों के जल, वर्षा के जल एवं कुओं का जो है प्रयोग किया जाता था, उपयोग किया जाता है। जैसे धौलावीरा से नदियों, कुओं और नहरों का प्रयोग किया जाता था। और साथ ही साथ यहाँ देखिए, जैसे धौलावीरा से शैल कुंड, जल कुंड का मिलना एक उन्नत जल प्रबंध व्यवस्था को दर्शाता है। तो यहाँ से देखिए एक प्रश्न और बन सकता है कि यहाँ से एक और प्रश्न बन सकता है कि जैसे धौलावीरा से हमें क्या क्या मिला है, तो अगर आपसे पूछा जाए शैल कुंड, जल कुंड कहाँ से मिला है तो बताइएगा यह सभी हमें कहाँ से मिले हैं, धौलावीरा से मिले हैं। और इसका मिलना क्या है, एक उन्नत जल प्रबंध व्यवस्था को दर्शाता है। कुएं पर पुल्ली के कोई हमें प्रमाण नहीं मिले हैं, इसलिए आपका डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। और यहाँ देखिए आपका पांचवा प्रश्न आ गया है। पांचवा प्रश्न है कि निम्नलिखित किन हड़प्पाई स्थलों से अग्निवेदिका के प्रमाण प्राप्त हुए हैं? किसके? अग्निवेदिका के प्रमाण। और यहाँ चार ऑप्शन है, अमरी, बनावली, कालीबंगा, रंगपुर। तो चार ऑप्शन में से आपका क्या करेक्ट होगा आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, फिर नीचे कूट दिया गया है आपका कि केवल ए और बी सही है, केवल सी और डी सही है, या फिर तीनों ए बी सी सही है, या फिर डी में ऑप्शन दिया है कि बी सी डी सही है। आपको करेक्ट आंसर बताना है कि कहाँ से जो है हमें अग्निवेदिका के प्रमाण मिले, किसके? अग्निवेदिका के। तो यहाँ देखिए बच्चों, यह प्रश्न थोड़ा विवाद में है और यह प्रश्न आपका कहाँ से कब पूछा गया था? केवीएस पीजीटी 2018 में यह प्रश्न पूछा गया है। चलिए बच्चों जरा हम इसकी व्याख्या को देख लेते हैं, फिर अच्छी तरीके से आपको समझ में आएगा। हड़प्पा सभ्यता में अग्निवेदिका, जो अग्निवेदिका के प्रमाण वो राजस्थान, गुजरात के स्थलों से प्राप्त होते हैं, जबकि सिंधु बलूचिस्तान के किसी स्थल से अग्निवेदिका के प्रमाण नहीं मिलते। तो यहाँ जो ये आपके चारों ऑप्शन थे उसमें से आपका कोई भी सही नहीं था, जबकि जो अग्नि हड़प्पा सभ्यता में अग्निवेदिका के प्रमाण आपको कहाँ से, राजस्थान और गुजरात से मिलते हैं, जबकि जो सिंधु और बलूचिस्तान वाला साइड है वहाँ से कोई भी अग्निवेदिका के प्रमाण नहीं मिलते हैं आपको। ठीक है बच्चों, इतना समझ में आया। तो अगर आपसे कोई पूछे अग्निवेदिका के प्रमाण किस स्थल से मिलते हैं तो बताइएगा राजस्थान और गुजरात के स्थलों से मिलते हैं, ना कि सिंधु और बलूचिस्तान के किसी स्थल से। आइए हम अपने छठवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा छठा प्रश्न क्या है बच्चों कि निम सॉरी छठा प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसकी जानकारी हड़प्पा सभ्यता काल में नहीं थी? यहाँ फिर से वही प्रश्न पूछ रहा है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से किसकी जानकारी नहीं थी। और परीक्षा में बच्चे प्रश्न पूरा पढ़ते नहीं हैं और जो है यह नहीं शब्द जो है नहीं पढ़ पाते हैं सही से और इसमें गलती कर जाते हैं, तो प्रश्नों को सही से पढ़ा कीजिए। यहाँ चार ऑप्शन आपके दिए गए, पक्की ईंटें, दीवारों की इंग्लिश ब्रांड प्रणाली, घोड़िया छत और चौथा ऑप्शन है कि वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब। तो यह चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कि इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा। तो आपका करेक्ट आंसर है डी, वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब। क्या? वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब। इसको हड़प्पा सभ्यता काल में लो, के लोगों को इसकी जानकारी नहीं थी। बाकी पक्की ईंटों की जानकारी, घोड़िया छत और दीवारों की इंग्लिश ब्रांड प्रणाली की भी जानकारी थी, पर वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब की जानकारी नहीं थी। और यह आपका बच्चों के वी एस पी जी टी दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया प्रश्न है। आइए अब हम इसकी व्याख्या को ज़रा देख लिया जाता है। तो इस व्याख्या से क्या होता है, आपको और भी प्रश्न मिल जाते हैं और अच्छी तरीके से समझ में आता है। हड़प्पा सभ्यता को सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से भी जाता जाता है। यहाँ एक प्रश्न और बन गया, अगर आपसे पूछे कि हड़प्पा सभ्यता को और किस नाम से जाना जाता है तो बताइएगा सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से। सिंधु सभ्यता को प्रथम नगरीय क्रांति कहा जाता है। यहाँ से दूसरा प्रश्न बनता है कि सिंधु सभ्यता को क्या जाना जाता है, प्रथम नगरीय क्रांति। इस सभ्यता के नगर ग्रीड पद्धति पर आधारित थे। यहाँ से आपका तीसरा प्रश्न बन सकता है, अगर आपसे पूछे कि सभ्यता के नगर किस पद्धति पर आधारित थे तो बताइएगा ग्रीड पद्धति पर आधारित थे। किस पे? ग्रीड पद्धति पर। एक दूसरे को समकोण पर काटती सीधी रेखाओं की पद्धति जाल पद्धति कहलाती है। ऐसे देखिए एग्जाम्पल देती हूँ आपको, ऐसे समकोण एक दूसरे को इक्वली काटती हुई जो ये क्या है आपकी ग्रीड पद्धति ऐसे होती है। काटती सीधी रेखाएं जो होती हैं उसी को, इसी को और भी क्या कहते हैं, इसी को जाल पद्धति भी कहा जाता है। कौन से? जाल पद्धति, ठीक है। जाल पद्धति समझ में आ गई ना आपको, इसी को जाल पद्धति भी कहते हैं। यहाँ के नगर दो भागों में विभक्त थे। कितने? दो भागों में। यहाँ से जो है आपका जो है तीसरा की चौथा प्रश्न बन सकता है। अगर आपसे कोई पूछे कि यहाँ के नगर कितने भागों में विभक्त थे तो बताइएगा यहाँ के नगर दो भागों में विभक्त थे। पहला क्या था? पश्चिमी टीला दुर्ग और पूर्वी टीला आवास क्षेत्र। तो पहला भाग क्या था? जो पश्चिमी टीला था उसको हम क्या कहते थे? दुर्ग कहा करते थे। और जो आपका पूर्वी टीला रहा करता था उसको क्या कहा जाता था? आवास क्षेत्र। दुर्ग और आवास क्षेत्र ये दो भागों में विभक्त था। फिर दुर्ग क्या था आपका? मजबूत रक्षा प्राचीरों से युक्त था।
दुर्ग जो है आपका मजबूत रक्षा प्राचीरों से युक्त था तथा आवासीय भवन पक्की ईंटों के बनते थे। जो वहाँ दूसरा पूर्वी टीला था जहाँ आवासीय भवन रहा करते थे, वह पक्की टीलों से क्या हुआ करते थे, निर्मित हुआ रहा करते थे। मकान दो मंजिला होता था और वहाँ के जो मकान रहते थे दो मंजिला बने हुआ करते थे। खिड़कियाँ गलियों की ओर खुलती थी, जो वहाँ की खिड़कियाँ विंडोज़ रहती थी, जो सामने गली जाती थी उस तरफ खुलती थी। दीवारें इंग्लिश ब्रांड प्रणाली से बनाई गई थी। साथ ही साथ छतों का स्वरूप घोड़िया प्रकार की थी। अगर आपसे पूछे कोई कि छतों का स्वरूप कैसा था तो बताइएगा घोड़िया प्रकार की थी। और दीवार अगर आपसे पूछे किस प्रणाली की बनाई गई थी तो बताइएगा इंग्लिश ब्रांड बांड प्रणाली। सैंधव सभ्यता में वैज्ञानिक तरीके से बनाई गई मेहराब के लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। देखिए एक ही प्रश्न में आपको कई प्रश्न मिल गए। आशा करती हूँ आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। यहाँ देखिए आपका सातवां प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से उस क्षेत्र की पहचान कीजिए जहाँ सिंधु सभ्यता के पूरा स्थल नहीं मिले। यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आपको बताना है कि सिंधु सभ्यता के स्थल आपको कहाँ से नहीं मिले हैं। पहला ऑप्शन है बलूचिस्तान, दूसरा है उत्तर पश्चिमी सीमावर्ती प्रांत का पहाड़ी क्षेत्र, और तीसरा है निम्न हिमालय क्षेत्र, और चौथा है उत्तरी महाराष्ट्र। और यह आपका जो है के वी एस पीजीटी परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न है। आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा स्थल है जहां से सिंधु सभ्यता के पुरास्थल नहीं मिले हैं। तो बच्चों आपका करेक्ट आंसर है डी, उत्तरी महाराष्ट्र। उत्तरी महाराष्ट्र से हमें जो है सिंधु सभ्यता के पुरास्थल, जबकि बलूचिस्तान और निम्न हिमालय क्षेत्र तथा उत्तर पश्चिमी सीमावर्ती प्रांत का पहाड़ी क्षेत्र यहाँ से मिले हैं। आइए चलिए हम जरा इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। सिंधु सभ्यता के पूरा स्थल महाराष्ट्र से नहीं प्राप्त होते हैं। महाराष्ट्र का जो दैमाबाद है वह उत्तर हड़प्पा सभ्यता का स्थल है। किसका? उत्तर हड़प्पा सभ्यता का स्थल है। महाराष्ट्र में क्या है आपका? दैमाबाद। तो अगर आपसे कोई पूछे कि दायमाबाद किस सभ्यता का स्थल है तो बताइएगा उत्तर हड़प्पा सभ्यता का स्थल है। सिंधु सभ्यता का विस्तार पाकिस्तान एवं भारत दोनों देश में है और पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत के पहाड़ी क्षेत्र, दक्षिणी बलूचिस्तान और साथ ही साथ सिंध एवं पंजाब में सैंधव पूरा स्थल प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ से देखिए पाकिस्तान के किस किस स्थान से हमें जो है प्राप्त हुए हैं सैंधव सभ्यता के पुरास्थल, तो उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत के पहाड़ी क्षेत्र, दक्षिणी बलूचिस्तान तथा सिंध एवं पंजाब के क्षेत्र से। वहीं भारत में आपको कहाँ कहाँ से मिले हैं ये भी देख लेते हैं। हरियाणा हुआ, पंजाब हुआ, राजस्थान हुआ, उत्तर प्रदेश, गुजरात, जम्मू कश्मीर में पाए गए हैं। तो उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, गुजरात, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, यह वह स्थान है जहाँ से हमें सैंधव सभ्यता के पुरास्थल पाए गए हैं।
इसके अतिरिक्त अफगानिस्तान से भी सभ्यता के दो पुरास्थल सुर्तगोही एवं मुंडगाक खोजे गए हैं। यहाँ से आपका प्रश्न पूछ सकता है कि कितने देशों से जो है सैंधव सभ्यता के पुरास्थल पाए गए तो बताइएगा तीन, भारत, पाकिस्तान और जो है अफगानिस्तान। वो पाकिस्तान का मैंने आपको बता दिया कि सिंध, पंजाब और उत्तरी पश्चिमी पहाड़ी क्षेत्र और दक्षिणी बलूचिस्तान से आपको जो है मिलते हैं पूरा स्थल सैंधव के। और जो है भारत में जो है पंजाब, राजस्थान और हरियाणा और उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब यहाँ से मिलते हैं। साथ ही साथ अफगानिस्तान से यहाँ से आपका तीसरा प्रश्न बन सकता है, दो स्थल मिले हैं और उनका नाम याद रखिएगा आप, सुर्थगोही तथा मुंडगाक, ये दो स्थल सिर्फ अफगानिस्तान से मिले हैं। आइए हम अपने आठवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा आठवां प्रश्न यहाँ देखिए पूछा गया है कि मोहनजोदड़ो में किले व शहर में सबसे चौड़ी सड़कें क्रमशः थी। तो जो मोहनजोदड़ो एक शहर था, तो मोहनजोदड़ो में किले व शहर में चौड़ी सड़कें कितनी रहा करती थी? छः व दस मीटर, सात व ग्यारह मीटर, आठ व बारह मीटर या दस व चौदह मीटर। और यह आपका के वी एस पी जी टी परीक्षा 2018 में पूछा गया प्रश्न है। आपको बताना है कि आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। आपका करेक्ट आंसर है बच्चों ए, छः व दस मीटर। यह बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आइए चलिए इसकी व्याख्या को जरा हम देख लेते हैं। मोहनजोदड़ो में सड़कों की चौड़ाई तेरह दशमलव पाँच फुट से तैंतीस फुट तक थी। इतनी थी सड़कों की चौड़ाई मोहनजोदड़ो में। यहाँ आपका पहला प्रश्न बन सकता है कि मोहनजोदड़ो में सड़कों की चौड़ाई कितनी थी, तो आप बताइएगा इतनी थी। मोहनजोदड़ो के किले व शहर में सबसे चौड़ी सड़कें छः व दस मीटर की थी। कितने? छः व दस मीटर की थी। सड़कें सीधी दिशा में एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। ऐसे समकोण होता है ना, समकोण पर काटती थी। आइए चलिए हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। नौवां प्रश्न है हमारा कि मोहनजोदड़ो की मुख्य सड़क की चौड़ाई क्या है। जो मोहनजोदड़ो की मुख्य सड़क है उसकी चौड़ाई कितनी है? तो यहाँ यह प्रश्न आपका एमपी के असिस्टेंट असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है। आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। और इसके चार ऑप्शन दिए हैं, सोलह फीट, नौ फीट, बीस फीट और तैंतीस फीट। तो आपका करेक्ट आंसर क्या है बच्चों? डी, तैंतीस फीट जो है मोहनजोदड़ो की मुख्य सड़क की क्या है, चौड़ाई है। डी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आइए चलिए अब हम इसकी देखते हैं। दसवां प्रश्न हम आप सभी से पूछते हैं, मेसोपोटामिया में निम्नलिखित में से किस भाषा ने सुमेरियन भाषा को प्रतिस्थापित किया? कहाँ पे? मेसोपोटामिया में निम्नलिखित में से किस भाषा ने सुमेरियन भाषा को प्रतिस्थापित किया? चार ऑप्शन आपके दिए गए, असीरियन, अक्काडियन, अरमाइक और ग्रीक।
और यह आपका के वी एस पी जी टी परीक्षा 2018 में पूछा गया है। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है अक्काडियन। अक्काडियन ही वह भाषा है जिसमें सुमेरियन भाषा को क्या किया है, प्रस्थापित किया है मेसोपोटामिया में। आइए देखते हैं अब इसकी व्याख्या को ज़रा देख लेते हैं, इससे आपको और भी थोड़े जानकारी होगी। फरात और दजला नदियों के बीच स्थित मेसोपोटामिया वर्तमान में इराक गणराज्य का हिस्सा है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि मेसोपोटामिया किसके बीच स्थित है तो बताइएगा फरात और दजला, और यह आपका पहला प्रश्न यहाँ से बन सकता है। और पूछे मेसोपोटामिया वर्तमान में कहाँ स्थित है, यहाँ से दूसरा प्रश्न आपका बनता है, बताइएगा इराक में वह स्थित है। कहाँ? इराक में। मेसोपोटामिया की सभ्यता अपनी संपन्नता, शहरी जीवन, विशाल एवं समृद्ध साहित्य, गणित और खगोल विद्या के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? संपन्नता और शहरी जीवन के लिए प्रसिद्ध है। 2000 ईसा पूर्व में जब बेबीलोन एक महत्वपूर्ण शहर शहर बन गया, कौन? बेबीलोन। तब दक्षिणी क्षेत्र को बेबीलोनिया कहा जाने लगा। तो कब? 2000 ईसा पूर्व में। यहाँ से आपका चौथा प्रश्न यानी नहीं तीसरा प्रश्न बन सकता है और आपसे पूछा जा सकता है कि महत्वपूर्ण शहर जो बेबीलोन था उसको क्या कहा जाने लगा? बेबीलोनिया कहा जाने लगा, जो दक्षिणी क्षेत्र था। और कब? 2000 ईसा पूर्व में। लगभग 1100 ईसा पूर्व से जब असीरियाइयों ने उत्तर भाग में अपना राज्य स्थापित कर दिया तब उस क्षेत्र को असीरिया कहा जाने लगा। फिर आते हैं आपके असीरियाई, कब आते हैं? ग्यारह हजार ईसा पूर्व ईस्वी में, जब उन्होंने क्या उत्तर में अपना क्या राज्य स्थापित कर लिया, तब उस क्षेत्र को क्या कहा जाने लगा? उस क्षेत्र को असीरिया कहने जाने लगा। और फिर उस प्रदेश की प्रथम ज्ञात भाषा क्या थी? सुमेरियन थी। तो उस प्रदेश की प्रथम ज्ञात भाषा सुमेरियन थी। फिर 2400 ईसा पूर्व के आसपास जब अक्काडियन भाषी लोग यहाँ आ गए तब अक्कादी ने सुमेरियन भाषा का स्थान ले लिया। अक्कादी भाषा सिकंदर के समय 330 सी ईसा पूर्व तक कुछ क्षेत्रीय परिवर्तनों के साथ फलती फूलती रही। तो यहाँ देखिए आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा कि क्या क्या हुआ। पहली बात तो समझाती हूँ मैं आपको यहाँ से कि फरात और दजला के बीच में एक स्थल था जो था मेसोपोटामिया, जो कि वर्तमान इराक में, यह अपनी संपन्नता और शहरी जीवन के लिए बहुत ही प्रसिद्ध था। फिर इसी मेसोपोटामिया के में एक बेबीलोन नाम का शहर था जो कि 2000 ईसा पूर्व में फलता फूलता एक काफ़ी बड़ा शहर बन गया। और फिर दक्षिणी क्षेत्र को ही बेबीलोनिया के नाम से ही जाने लगा, बेबीलोन के नाम से ही उसको जाने लगा।
कब? 2000 ईसा पूर्व में। फिर 1100 ईसा पूर्व में असीरियन या असीरियाई उत्तर क्षेत्र में अपना स्थल बसा लेते हैं, राज्य स्थापित कर लेते हैं, तो फिर उस क्षेत्र को असीरियाई कहने जाने लगा। फिर उस क्षेत्र की प्रदेश की प्रथम ज्ञात भाषा क्या थी? सुमेरिया थी। लेकिन जो है जब 1100 ईसा पूर्व के बाद 2400 ईसा पूर्व के आसपास अक्कादियन आ गए और यहाँ पर अक्कादियन लोगों ने जो है सुमेरिया भाषा के स्थल पे जो है अक्कादियन भाषा ने ले ली। फिर जो अक्कादी भाषा थी सिकंदर के समय तीन सौ थ्री हंड्रेड थर्टी सिक्स से लेकर ट्वेंटी तक थ्री तक कुछ स्थलों पर क्या धीरे धीरे कुछ क्षेत्रीय परिवर्तनों के साथ फलती फूलती रही थी। आइए यहाँ तक आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा। आपका ग्यारहवां प्रश्न आ गया है कि मेसोपोटामिया के साहित्य में निम्नलिखित में से किस स्थान का संदर्भ हड़प्पा सभ्यता के लिए अभिप्रेत रहा होगा? पहला है महर्षि, दूसरा है दिलमुन और तीसरा है मेलुहा और चौथा है मकान। और यह आपका एनवीएस पीजीटी परीक्षा 2019 में पूछा गया प्रश्न है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? आपका करेक्ट आंसर है बच्चों सी, मेलुहा। मेसोपोटामिया के साहित्य में निम्नलिखित में से इस स्थान का हड़प्पा सभ्यता के लिए अभिप्रेत रहा होगा। आइए चलिए अब हम इसकी जरा व्याख्या को देख लेते हैं जिससे आपको और अच्छी तरीके से समझ में आए। मेसोपोटामिया का यूनानी अर्थ क्या है? अगर आपसे कोई पूछ दे, यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है कि मेसोपोटामिया का यूनानी अर्थ क्या है, तो इसका यूनानी अर्थ है कि दो नदियों के बीच। क्या? दो नदियों के बीच इसका क्या है अर्थ है। यह इलाका दर्ज दजला यानी जिसे हम टिग्रिस भी कहते हैं और फरात या जिसे यूफ्रेटिस नदियों के बीच के क्षेत्र में पड़ता है। यहाँ से दूसरा प्रश्न पूछ सकता है कि कौन सी दो नदियाँ हैं जिसके बीच यह पड़ता है क्षेत्र, तो बताइएगा टिग्रिस और यूफ्रेटिस अगर ऑप्शन में होगा तो लगाइएगा, नहीं तो दजला और फरात। सुमे यह दोनों ही एक ही नाम है। सुमेरियन लेखों से ज्ञात होता है, जो सुमेरियन लेख थे उससे ज्ञात होता है कि कि उन नगरों के व्यापारी मेलुहा के व्यापार कि उन नगरों के व्यापारी जो मेलुहा के व्यापारियों के साथ वस्तु विनिमय करते थे। मेलुहा मोहनजोदड़ो का समीकरण सैंधव सभ्यता से किया गया है। तो जो मेलुहा जो मोहनजोदड़ो का मेलुहा जिसे जो है मोहनजोदड़ो कहा जाता है का समीकरण सैंधव प्रदेश यानी सिंधु घाटी सभ्यता से किया गया है। तो जो सुमेरियन लेख है उनसे ज्ञात होता है कि उन नगरों के व्यापारी जो है जो मेलुहा यानी मोहनजोदड़ो के व्यापारियों के साथ जो है वस्तु विनिमय किया करते थे। किस क्या किया करते थे? वस्तु विनिमय। आइए यहाँ आपका बारहवां प्रश्न पूछा गया है कि मेसोपोटामिया के इतिहास में निम्नलिखित में से किस अवधि को प्राथमिक राज्य गठन का युग माना जाता है? तो किस अवधि को प्राथमिक किस अवधि को प्राथमिक राज्य गठन का युग माना जाता है? तो पहला ऑप्शन है आपका अल उबैद काल, दूसरा है हलाफियन काल, तीसरा है स्मरण काल और चौथा है उरुक काल। और यह आपका एनवीएस पीजीटी परीक्षा 2019 में पूछा गया प्रश्न है। तो आपका करेक्ट आंसर है बच्चों डी। डी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर। उरुक काल को ही प्राथमिक राज्य गठन का युग माना जाता है। आइए चलिए अब हम इसकी थोड़ी व्याख्या को देख लेते हैं। मेसोपोटामिया के इतिहास में उरुक काल को प्राथमिक राज्य के गठन का युग माना जाता है। इस काल में चित्रमय स्क्रिप्ट के साथ लेखन और वास्तविक ऐतिहासिक घटनाओं का प्रलेखित रिकॉर्ड का वर्णन किया गया है। ठीक है बच्चों, आइए अब हम अपने तेरहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा तेरहवां प्रश्न थोड़ा लंबा है, लेकिन अच्छी तरीके से हम इसको समझने की कोशिश करेंगे। हड़प्पा लिपि के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आपको सही नहीं है बताना है। पहला ऑप्शन है, कुछ ऐसे उदाहरण भी उपबंध है कि यह लिपि बाईं ओर से दाईं ओर को लिखी जाती है। दूसरा ऑप्शन है, हड़प्पा लिपि शब्दाक्षरिक है, अर्थात प्रत्येक प्रयुक्त प्रतीक किसी शब्द या शब्दांश के लिए होता है। और तीसरा ऑप्शन है, यह सामान्य रूप से दाईं ओर से बाईं ओर पढ़ने के लिए लिखी जाती है। फिर चौथा ऑप्शन है, लेखन के सबसे लंबे प्रतिरूप में तीस संकेत हैं। और यह प्रश्न आपका जो है एनवीएस पीजीटी परीक्षा 2019 में पूछा गया है। तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर है आपका डी, लेखन के सबसे लंबे प्रतिरूप में तीस संकेत है। यह आपका करेक्ट आंसर है और बाकी के ये तीन बिल्कुल सही है। आइए देखते हैं इसकी व्याख्या को समझते हैं। हड़प्पा लिपि के ज़्यादातर साक्ष्य कैसे चित्रात्मक हैं, पिक्टोग्राफिक है, यानी चित्र बनी हुई लिपि है, ज़्यादातर चित्रों का इस्तेमाल किया गया है। कुछ साक्ष्य भाव चित्रात्मक लिपि के भी हैं। प्रसिद्ध विद्वान एस आर राव ने अक्षर चित्रों की संख्या बाईस मानी है। कितनी? बाईस मानी। उनके अनुसार हड़प्पा लिपि में मूल रूप से 52 चिन्ह थे। ज़्यादातर लिपि बाएं से दाएं लिखी गई, यद्यपि कुछ साक्ष्य दाएं से बाएं के भी पाए। जो ज़्यादातर लिपि तो लेफ्ट टू राइट लिखी गई, यानी बाएं से दाएं, लेकिन कुछ ऐसे भी लिपि पाई गई हैं जहाँ पे दाएं से बाएं भी कुछ पाए गए हैं साक्ष्य, उसमें लिखा गया है दाएं से बाएं भी। लिपि का सबसे प्रचलित चिन्ह अंग्रेजी के यू प्रकार का है, लेकिन इस लिपि का जो सबसे प्रचलित चिन्ह है वह जो है अंग्रेजी के इस यू यू की तरह है, यू प्रकार का है। तथा पशुओं के चिन्ह में सबसे प्रचलित चिन्ह क्या है? मछली का निशान है। तो यहाँ से आपका एक प्रश्न बन सकता है कि जो है पहली बात तो ये कि सबसे प्रचलित चिन्ह कौन सा है? तो, आ, तो अगर ऑप्शन में दे तो बताइएगा अंग्रेजी का यू शब्द पे टिक लगाइएगा। और पशुओं में सबसे प्रचलित चिन्ह कौन सा है? तो बताइएगा मछली का निशान ही जो है पशुओं का सबसे प्रचलित चिन्ह है। किसमें? पशुओं में। आइए चलिए हम अपने चौदहवें प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा चौदहवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल हरियाणा में स्थित नहीं है? तो आपको बताना है कौन सा स्थल हरियाणा में स्थित नहीं है। तो कहाँ पे? हरियाणा में। चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, रोपड़, बनावली, राखीगढ़ी और मिथाथल। और यह आपका एनवीएस पीजीटी 2019 में पूछा गया प्रश्न है। आपको बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हरियाणा में इन चारों में से कौन सा स्थल नहीं पाया गया है? प्रश्न को ध्यान से पढ़ा करें। तो ए रोपड़ आपका बिल्कुल करेक्ट है। ये रोपड़ जो है आपका हड़प्पा स्थल हरियाणा से प्राप्त नहीं है। और बनावली, राखीगढ़ी और मिथाथल यह सभी क्या है? हरियाणा के स्थल हैं। तो बच्चों आपका जो है ए रोपड़ बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आइए यहाँ इसका देखते हैं व्याख्या। राखीगढ़ी, बनवाली, मिथाथल, रिसवल आदि किसके हरियाणा के स्थित प्रमुख हड़प्पा स्थल हैं, जबकि रोपड़, संघोल आदि ये जो रोपड़ जो है पंजाब में स्थित हड़प्पन स्थल है। आइए अपने पंद्रहवें प्रश्न की ओर हम आगे बढ़ते हैं। हमारा पंद्रहवां प्रश्न है कि मेसोपोटामिया में शामिल क्षेत्र को आज किस नाम से जाना जाता है? तो जो मेसोपोटामिया प्राचीन इतिहास में था, उसमें जो क्षेत्र शामिल हुए हैं किस नाम से जाने जाते हैं प्रेजेंट के, वो आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पूर्वी सीरिया, तुर्की और ग्रीस, पूर्वी सीरिया, दक्षिण पूर्वी तुर्की और इराक का अधिकांश भाग, या ईरान और इराक, या इराक और लेबनान। और यह प्रश्न आपका एनवीएस पीजीटी परीक्षा में पूछा जा गया है 2019 में, आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए थोड़ा जल्दी जल्दी प्रश्नों को कर लेते हैं क्योंकि आपका वीडियो लंबा होता जा रहा है। तो बी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। पूर्वी सीरिया, दक्षिण पूर्वी सीरिया, दक्षिण पूर्वी तुर्की और इराक का अधिकांश भाग किसमें? प्राचीन इतिहास के मेसोपोटामिया में आता है यह तीनों क्षेत्र। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। मेसोपोटामिया में शामिल क्षेत्र को आज पूर्वी सीरिया, दक्षिण पूर्वी तुर्की और इराक का अधिकांश भाग से नाम जाना जाता है। मेसोपोटामिया जो है फरात और दजला नदियों के बीच प्राचीन क्या है शहर है, जो सिंधु घाटी सभ्यता के क्या था, समकालीन था। तो जो ये मेसोपोटामिया है आपका, या सिंधु घाटी सभ्यता के क्या था, समकालीन था, उसके मतलब साथ उसके काल में ही यह यह मेसोपोटामिया की सभ्यता भी थी। यह आपका सोलहवां प्रश्न है कि मेसोपोटामिया के निवासी सिंधु प्रदेश को किस नाम से जानते थे? तो जो मेसोपोटामिया निवा, में निवासी रहा करते थे, वो जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी उसको किस नाम से जानते थे? तो यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सिंध, दिलमुन, हिंदू और मेलुखा या मेलुहा। और यह प्रश्न आपका उत्तराखंड के असिस्टेंट प्रोफेसर जीडीसी परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है, आपको करेक्ट आंसर बताना है।
तो आपका करेक्ट आंसर है बच्चा डी, मेलुखा या मेलुहा। यह बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इस नाम से मोहनजोदड़ो के मतलब मेसोपोटामिया के जो निवासी रहते थे वह सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को जानते थे। किस नाम से? मेलुका या मेलुहा। यहाँ देखिए आपकी जो व्याख्या दी हुई है, मेसोपोटामिया के लेखों में सिंधु प्रदेश यानी हड़प्पा क्षेत्र जिसे सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं, मेलुहा शब्द का प्रयोग मिलता है। मेसोपोटामिया के लेख मेलुहा को नाविकों का देश कहते हैं। मेलुहा यानी सिंधु सभ्यता को किसका देश कहते हैं? नाविकों का देश कहते हैं। यहाँ से एक प्रश्न बन सकता है, पूछा जा सकता है कि वह उस मेसोपोटामिया के लोग मेलुहा के लोगों को यानी सिंधु घाटी की सभ्यता के लोगों को क्या कहते थे? नाविकों का देश कहते थे। मुहरों पर जहाजों तथा नावों के चित्र इस बात को प्रमाणित करते हैं। और जो मेसोपोटामिया मिथक मेलुहा के विषय में यह बताता है कि तुम्हारा पक्षी हाजा पक्षी हो, उसकी आवाज़ राजप्रसाद में सुनाई दे। कई पुरातत्वविदों का मानना है कि हाजा पक्षी क्या था? मोर था। तो जब मेसोपोटामिया मिथक मेलुहा के विषय में बताता है कि यहाँ यह एक क्योट है, तुम्हारा पक्षी हाजा पक्षी हो, उसकी आवाज़ राजप्रसाद में सुनाई दे। तो पुरातत्व कहते हैं कि हाजा पक्षी का संबंध किससे है? मोर से है। किससे? मोर से। चलिए अब हम अपने दूसरे प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। सत्रहवां प्रश्न है कि आदि इतिहास में किस शहर को सबसे पहला दीवार से घिरा शहर कहा जाता है? तो किस शहर को आदि इतिहास में सबसे पहले दीवार से घिरा हुआ शहर कहा जाता था? तो दीवार से घिरा हुआ शहर, चार ऑप्शन दिए हैं, दमिश्क, ओमान या जेरिको या उपरोक्त में से कोई नहीं। और यह प्रश्न आपका उत्तराखंड के असिस्टेंट प्रोफेसर जीडीसी परीक्षा 2017 में पूछा गया है। आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो बच्चों आपका करेक्ट आंसर है सी, जेरिको ही वह शहर है आदि इतिहास में पहला शहर जिसे दीवारों से घिरा हुआ शहर कहा जाता है। यहाँ देखिए इसकी व्याख्या भी दी गई है। आदि इतिहास में जेरिको यानी जेरिको अभी कहाँ पर है? फिलिस्तीन की बात की जा रही है। फिलिस्तीन शहर का सबसे पहला दीवार से घिरा शहर कहा जाता है। ऐतिहासिक स्रोतों के अनुसार ग्यारह हजार साल पहले से ही लोगों ने यहाँ रहना प्रारंभ कर दिया था। कितने? ग्यारह हजार साल। जॉर्डन नदी के किनारे, किस जॉर्डन नदी के किनारे स्थित इस प्राचीन शहर के स्थान पर वर्तमान में बीस हजार की आबादी वाला कस्बा है। तो यह शहर जो है आपका जो है जॉर्डन नदी के किनारे बसा हुआ है और यहाँ पर वर्तमान में बीस हजार लोगों का कस्बा बसा हुआ है। बीस हजार लोगों का कस लोग यहाँ रहते हैं। यहाँ कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य दिए हुए हैं, चलिए उनको भी देख लिया जाता है। आपका पह, पहला पॉइंट है दमिश्क सीरिया की क्या है? राजधानी है। क्या है? सीरिया की राजधानी यानी कैपिटल है। किसकी? सीरिया की। और यह विश्व के प्राचीनतम नगरों में जाना जाता है। अगर आपसे पूछे दमिश्क की किस, किस नगरों में जाना जाता है, तो विश्व का प्राचीनतम नगरों का अगर ऑप्शन दे दिया जाए तो आप उसमें अगर दमिश्क रहे तो उस पर टिक मारिएगा, या प्राचीनतम नगरों में जाना जाता है। दूसरा पॉइंट है आपका कि ओमान अरबी प्रायद्वीप के पूर्व दक्षिण में स्थित एक मुस्लिम देश है। ओमान कैसा देश है? मुस्लिम देश, जिसे आधिकारिक रूप से सल्तनत ओमान के नाम से जाना जाता है। तो ओमान को आधिकारिक रूप से सल्तनत ओमान के नाम से जाना। यहाँ अठारहवां प्रश्न आपका पूछा गया है, देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित किस प्रकृति की थी? तो आपको प्रकृति बताना है सिंधु घाटी सभ्यता का। चार ऑप्शन आपको दिए गए, आद्य शहरी, शहरी या शहरी ग्रामीण या ग्रामीण। और यह आपका जो है एनवीएस एनवीएस पीजीटी परीक्षा 2019 में पूछा गया प्रश्न है। आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो बच्चों इसका करेक्ट आंसर बी। जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो शहरी थी, नगरों का जो है था सिंधु घाटी सभ्यता शहरों का था, जैसे शहर में मोहनजोदड़ो आते हैं आपके एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मोहनजोदड़ो भी दे सकते हैं आप। यहाँ व्याख्या आपकी दी गई है कि सिंधु घाटी सभ्यता शहरी प्रकृति की थी। सिंधु सभ्यता को प्रथम नागरिक क्रांति भी कहा जाता है। यहाँ आपका पहला प्रश्न बन सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि सिंधु सभ्यता को क्या कहा जाता था? प्रथम नागरिक क्रांति, क्योंकि भारत में पहली बार नगरों का उदय इसी सभ्यता के समय हुआ। तो पहली बार नगरों का उदय किस सभ्यता में हुआ? तो सिंधु घाटी की सभ्यता में। वर्ष 1921 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के महानिदेशक कौन? महानिदेशक कौन था? जॉन मार्शल के निर्देश पर दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई की। तो यहाँ से तीसरा प्रश्न बन सकता है कि जो है हड़प्पा की खोज किसने की? तो बताइएगा आपका दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की है, किसके निर्देश पर? महानिदेशक कौन था? तो आपका जॉन मार्शल थे महानिदेशक। किस वर्ष में पूछा जा सकता है? तो बताइएगा वर्ष 1921 में हड़प्पा की खोज की गई। और दूसरा इधर देखिए आगे, सबसे पहले हड़प्पा स्थल की खोज के कारण इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। तो यहाँ कारण दिया हुआ गया है कि हड़प्पा सभ्यता इसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले हड़प्पा सभ्यता की खोज की गई, इसे क्या, इसीलिए इसे हड़प्पा सभ्यता भी कह देते हैं लोग। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो इसके प्रमुख नगरों में से एक हैं, जो अपनी नगर योजना प्रणाली के जाने जाते हैं। तो जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो है, ये अपनी किसकी नगर योजना प्रणाली के लिए जानी जाती है, किसकी नगर योजना प्रणाली के लिए। आशा करती हूँ कि आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अब आपका उन्नीसवां प्रश्न है कि हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस के लिए आर्य आक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? यह हड़प्पा संस्कृति का विध्वंस कैसे हुआ, इसके कई कारण बताए गए हैं। और इसमें से एक और रीज़न था कि आर्य आक्रमण के सिद्धांत भी, कई सिद्धांत दिए गए हैं, इसमें से आर्य आक्रमण का भी सिद्धांत दिया गया। तो इसका प्रतिपादन किसने किया? यहाँ चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, John Marshall, Mortimer Wheeler, B B Lal या बी के थापर। और यह प्रश्न आपका यूपीजीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2012 में पूछा गया है। कब? 2012 में। आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है।
तो आपका करेक्ट आंसर भी बी, मार्टिमर व्हीलर ने आर्य के आक्रमण का सिद्धांत का क्या किया? प्रतिपादन किया। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। हड़प्पा संस्कृति के विध्वंस के लिए आर्य आक्रमण के सिद्धांत का प्रतिपादन मार्टिमर व्हीलर ने किया। गॉर्डन चाइल्ड, स्टुअर्ट पिगट जैसे अन्य विद्वानों ने इस सिद्धांत का समर्थन किया। किसने? गॉर्डन चाइल्ड और स्टुअर्ट पिगट ने। इनके अनुसार पुरातत्व संबंधी अवशेषों से निश्चित संकेत मिलता है कि मोहनजोदड़ो को लूटा गया। तो यहाँ से क्या संकेत मिला है कि मोहनजोदड़ो जो नगर था उसको जो है लूटा गया है। ऋग्वेद में उल्लेखित पुरंदर तथा हरियूपिया शब्दों से भी इस सिद्धांत को बल मिला। किस शब्द से? पुरंदर तथा हरियूपिया। आइए चलिए हम अपने बीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा बीसवां प्रश्न है कि मिट्टी की प्राचीन कालीन, किसकी मिट्टी की 274 मोहरें किस पूरा स्थल के उत्खनन से प्राप्त हुई? तो यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है मोहनजोदड़ो, गनेरीवाल या कायथा या बसाड़। ये चार ऑप्शन आप 274 मोहरें आपको किस स्थल से प्राप्त हुई हैं? और यह आपका यूपीजीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2012 में पूछा गया प्रश्न है। तो आपका करेक्ट आंसर है बच्चों बसाड़। बसाड़ से ही हमें मिट्टी की 274 मोहरें मिलती हैं पूरा स्थल के उत्खनन से। आइए चलिए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। मिट्टी की प्राचीन कालीन 274 मोहरें बसाड़। बसाड़ आपका प्राचीन में क्या है? वैशाली से उत्खनन में प्राप्त हुई। इतिहास लेखन में मोहरों का भी क्या है? महत्वपूर्ण उपयोगिता रही है। आइए हम अपने इक्कीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा इक्कीसवां प्रश्न है कि किस हड़प्पाई स्थल से एक मानव अस्थि पंजर, क्या मानव अस्थि पंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पंजर प्राप्त हुआ? मानव अस्थि पंजर के साथ साथ क्या एक बकरे का अस्थि पंजर प्राप्त हुआ है? तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, लोथल, कालीबंगा, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो। और यह आपका यूपीजीआईसी 2012 में पूछा गया प्रश्न है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? आपका करेक्ट आंसर है डी, मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से हमें मानव अस्थि पंजर के निकट बकरे के अस्थि पंजर प्राप्त हुआ है। यहाँ देखिए, चलिए इसकी जो है व्याख्या को देख लिया जाता है। मोहनजोदड़ो हड़प्पाई स्थल से एक मानव अस्थि पंजर के निकट एक बकरे का अस्थि पंजर प्राप्त हुआ है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से कांस्य की सजीव पशु मूर्तियों में, तो यहाँ से दूसरा प्रश्न मिलता है आपका कि मोहनजोदड़ो से हमें क्या-क्या मिला है। यह प्रश्न तो कांस्य की सजीव पशु मूर्तियां मिली हैं, जैसे कि भैंस और भेड़ा की मूर्तियां। किसकी? कांस्य की बनी हुई भैंस और भेड़ा की मूर्तियां जो है हमें कहाँ से मिली हैं? तो बताइएगा मोहनजोदड़ो से।
मोहनजोदड़ो से हमें कलश के समाधान मिले हैं, जिनमें पशुओं, मछलियों एवं चूड़ियों की कुछ हड्डियाँ, आभूषण, राख, कोयला, मृदभांड के टुकड़े आदि प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो से हमें 42 मानव कंकालों के साक्ष्य प्राप्त हुए। कितने? 42। यहाँ से तीसरा प्रश्न बन सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि कहाँ से 42 मानव कंकालों के साक्ष्य प्राप्त हुए, तो बताइएगा मोहनजोदड़ो से। और मोहनजोदड़ो से हमें कलश का समाधान भी मिला है, जिसमें जो है पशु, मछलियों और चिड़ियों की हड्डियाँ, आभूषण, राख आदि मिले हैं। आइए देखिए आपका यहाँ बाईसवां प्रश्न क्या पूछ रहा है। बाईसवां प्रश्न है कि निम्न हड़प्पाई स्थलों में से किनमें चावल की खेती के प्रमाण मिले हैं। यहाँ चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो कूट का प्रयोग करके सही आंसर आपको देना है। तो कालीबंगा, लोथल, मोहनजोदड़ो और सुरकोटदा, चार ऑप्शन दिए गए हैं और चार स्थलों का नाम दिया गया है और चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पहला और दूसरा सही है, या पहला और तीसरा सही है, या फिर जो है पहला और जो है दूसरा तीसरा सही है, या फिर आपका तीसरा और चौथा सही है। और यह आपका जीआईसी के सहायक अध्यापक परीक्षा में पूछा गया है 2018 में। कब? 2018 में। तो आपका करेक्ट आंसर क्या है? चावल के साथ हमें कालीबंगा और लोथल से प्राप्त हुए। कहाँ? कालीबंगा और लोथल से। तो ये बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। आइए चलिए अब हम इसकी जो है देख लेते हैं व्याख्या को। कालीबंगा राजस्थान, कालीबंगा आपका कहाँ है? राजस्थान में। और लोथल कहाँ है आपका? गुजरात में। यहाँ से भी एक प्रश्न बन सकता है, पूछा जाता है कि कहाँ पे यह दोनों स्थल पाए जाते हैं। ठीक है बच्चों, निम्न हड़प्पाई स्थलों से चावल की खेती के प्रमाण मिले, किसके? चावल की खेती के। जबकि मोहनजोदड़ो जो कि सिंध प्रांत के लरकाना जिला पाकिस्तान से स्नानागार, अन्नागार और पुरोहित आवास एवं सूती कपड़े के साक्ष्य प्राप्त हुए। यहाँ से एक प्रश्न आपका और बन सकता है, पूछा जाता है कि मोहनजोदड़ो से हमें क्या क्या प्राप्त हुआ है, तो स्नानागार हमें कहाँ से प्राप्त हुआ है? मोहनजोदड़ो से। अन्नागार भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। और पुरोहित आवास यह इंपॉर्टेंट है, और सूती कपड़े के साक्ष्य, सूती कपड़े के साक्ष्य और पुरोहित आवास भी हमें कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है। सुरकोटदा आपको कहाँ, सुरकोटदा जो है गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ से तीसरा प्रश्न भी आपका बन सकता है कि सुरकोटदा कहाँ, किस राज्य में है आपका, तो बताइएगा गुजरात के कच्छ जिले में। तो सुरकोटदा से हमें घोड़े के अस्थि पंजर, घोड़े के अस्थि पंजर के साक्ष्य व कलश समाधानों के साक्ष्य मिले हैं। तो अतः कथन ये फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है। तो सुरकोटदा से हमें क्या मिले? घोड़े के अस्थि पंजर के साथ तथा कलश के सावधानों के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ से देखिए आपको कई प्रश्न और भी मिल जाते हैं। तेईसवां प्रश्न है आपका कि किस हड़प्पा स्थल से निकास नालियों के साथ फर्श जड़ित बारह स्नान गृह का एक समूह सेट मिला है? तो किस हड़प्पा स्थल से निकास नाली फर्श जड़ित बारह स्नान गृह के साथ एक समूह सेट मिला है? चार ऑप्शन है हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा या बनावली। और यह आपका यूपी टीजीटी परीक्षा 2021 में पूछा गया प्रश्न है। तो आपको करेक्ट आंसर बताना है। आपका करेक्ट आंसर क्या है बच्चों? आपका करेक्ट आंसर है सी। लोथल से हमें निकास नालियों के फर्श जड़ित बारह स्नानगृह का सेट मिला है। यहाँ देखिए आपके कुछ जो है व्याख्या दी हुई उसको अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। हड़प्पा स्थल लोथल से निकास नालियों के साथ फर्श जड़ित बारह स्नानगृह का एक समूह सेट मिला, ऊपर मैंने आपको बताया। यहाँ देखिए कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उनको देख लिया जाता है। पहला पॉइंट है आपका कि लोथल एक प्रमुख हड़प्पा बंदरगाह और व्यापार केंद्र था। तो यह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपसे पूछा जाए कि चार ऑप्शन दिए जाए और पूछा जाए बंदरगाह और जो है व्यापार केंद्र कहाँ था, बंदरगाह आपको कहाँ से मिलता है, तो आप बताइएगा लोथल से। कहाँ से? लोथल। लोथल आपका कहाँ है बच्चों? लोथल आपका गुजरात के कच्छ जिले में है। फिर दूसरा पॉइंट है कि गुजरात के खंबात की खाड़ी से में साबरमती नदी के सहायक भोगवा नदी के किनारे स्थित था। तो लोथल आपका कहाँ स्थित था? गुजरात के खंबात की खाड़ी में साबरमती नदी के सहायक भोगवा नदी के किनारे स्थित था। और लोथल जो है बंदरगाह और व्यापार का क्या था? केंद्र था। इस स्थल से शंख के कार्य, किसके शंख के कार्य करने वाले दस्तकरों और ताम्रकारियों के कारखाने मिले हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कहाँ से शंख के कार्य और दस्तकरों और ताम्रकारियों के कारखाने मिले हैं, तो बताइएगा। यहाँ से तीसरा प्रश्न बन सकता है, लोथल से मिले हैं। दूसरा पॉइंट है आपका कि इस स्थल के नगर क्षेत्र के बाहरी उत्तर पश्चिमी किनारे में समाधि क्षेत्र का जहाँ से बीस समाधियाँ मिली हैं। तो यहाँ से आपका चौथा प्रश्न बन सकता है, आपसे पूछा जाए कि जो है कहाँ से बीस समाधियाँ आपको मिली हैं, तो बताइएगा वो भी लोथल से आपको जो है बीस समाधियाँ मिली हैं। अब आपका देखिए चौबीसवां प्रश्न पूछा गया है कि झील के किनारे स्थित प्रारंभिक कृषि स्थल है। झील के किनारे जो स्थित हो प्रारंभिक कृषि स्थल क्या था? चार ऑप्शन दिए गए हैं, चिरांद, लोहरा देवा, मेहरा, मेहरगढ़ या महदहा। और यह आपका यूपी जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2020 में पूछा गया प्रश्न है, रिसेंट में पूछा गया, आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा बच्चों? तो आपका करेक्ट आंसर है बच्चों बी, लोहरा देव वह स्थान है जहाँ से झील के किनारे प्रथम कृषि स्थल हमें प्राप्त होता है। यहाँ देखिए इसकी व्याख्या को अच्छी तरीके से देख लेते हैं। झील के किनारे स्थित प्रारंभिक कृषि स्थल क्या है? लोहरादेव है। उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित लोहरादेव भारतीय उपमहाद्वीप का प्राचीनतम कृषि स्थल है। यहाँ देखिए एक प्रश्न और बन सकता है कि लोहरादेव आपका कहाँ स्थित है, तो बताइएगा उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में, और यह भारत का प्राचीनतम कृषि स्थल है।
यहाँ से जो लोहरा देव है आपका, यहाँ से हमें किसके साक्ष्य मिले हैं? चावल के भी साक्ष्य मिले हैं। यहाँ से दूसरा प्रश्न आपका बन सकता है। ये देखिए यहाँ कुछ पॉइंट दिए हैं, उनको भी देख लेते हैं कि पहला पॉइंट है कि मेहरगढ़, मेहरगढ़ कहाँ है? पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में इसका पूरा स्थल है। यहाँ भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम नवपाषाणिक बस्ती थी। यहाँ से आपका दूसरा प्रश्न बन सकता है, अगर आपसे पूछा जाए कि मेहरगढ़ कहाँ स्थित है तो बताइएगा मेहरगढ़ आपका पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है। साथ ही साथ कहाँ से हमें प्राचीनतम नवपाषाणिक बस्तियाँ मिलती हैं तो बताइएगा मेहरगढ़ से मिलती हैं। यहाँ देखिए आपका दूसरा पॉइंट है कि चिरांद, जो कि बिहार के सारण जिले में स्थित नवपाषाणिक बस्ती है, इसे सार्वजनिक भोजन बनाने का केंद्र माना गया। यहाँ से आपका तीसरा प्रश्न बन सकता है। पहली बात तो चिरांद कहाँ है आपका तो पूछेगा तो चिरांद कहाँ है तो बताइएगा बिहार के सारण जिले में। साथ ही साथ यह कैसी बस्ती है? नवपाषाणिक बस्ती है। और यहाँ से हमें किसके साथ मिले हैं? सार्वजनिक भोजन बनाने का केंद्र इसे माना गया है। तो चिरांद को क्या माना गया है? सार्वजनिक भोजन बनाने का केंद्र। यह देखिए आपका पच्चीसवां और लास्ट प्रश्न है। पच्चीसवां और लास्ट प्रश्न क्या है कि किस पुरा स्थल के दुर्ग में सात अग्निकुंड प्राप्त हुए? कितने? सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। और यहाँ आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल या कालीबंगा। और यह आपका जीआईसी सहायक अध्यापक परीक्षा 2018 में भी पूछा गया है, तो आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो बताइए आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बच्चों आपका करेक्ट आंसर होगा डी, कालीबंगा से। डी बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। यही हड़प्पा का पूरा स्थल है जहाँ से, जिसके दुर्ग से हमें सात अग्निकुंड के साक्ष्य प्राप्त हुए। किसने, कितने? सात अग्निकुंड के। चलिए इसकी व्याख्या को हम देख लेते हैं। कालीबंगा पहली बात आपका कहाँ है? कालीबंगा आपका राजस्थान के हनुमानगढ़ गंगानगर जिले में स्थित है। यहाँ से एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि कालीबंगा आपका किस राज्य में स्थित है, तो बताइएगा राजस्थान के हनुमानगढ़ गंगानगर जिले में स्थित है। यह सैंधव सभ्यता का एक महत्वपूर्ण पुरास्थल है जिसकी खोज वर्ष 1951 में अमल नंद घोष, अमलानंद घोष ने की थी। किसने? अमलानंद घोष ने। तो यहाँ से दूसरा प्रश्न आपका बन सकता है कि कालीबंगा की खोज किसने की? अमलानंद घोष ने। कब की? 1951 में की। इसके पश्चिम दिशा में क्या? इसके पश्चिम दिशा में दुर्ग और पूर्वी दिशा में नगर क्षेत्र स्थित था। कालीबंगा में एक एक कुएं के समीप सात आयताकार वेदियां एक पंक्ति में मिलती हैं तथा निचली बस्ती के अनेक घरों में भी अग्निवेदियां मिलती हैं। तो इसमें क्या बताया गया है कि कालीबंगा में एक एक कुएं के समीप सात आयताकार वेदियां एक पंक्ति में मिलती हैं, सात, इसीलिए जो है ऊपर ऑप्शन लगाया गया है करेक्ट कालीबंगा। अब चलिए इसके कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य को देख लेते हैं। और बच्चों यह आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको प्लीज़ याद रखिएगा। यहाँ देखिए कालीबंगा से हमें क्या प्राप्त हुई है? काली चूड़ियाँ प्राप्त हुई हैं। किसकी? काली चूड़ियाँ प्राप्त हुई हैं। या कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि काली चूड़ियाँ आपकी कहाँ से प्राप्त हुई हैं, तो देखिए कालीबंगा में काली जो है आता है और काली चूड़ियों में भी काली आता है, तो इसे याद रखिएगा ट्रिक के माध्यम से कि काली चूड़ियाँ प्राप्त हुई है।
अलंकृत ईंटों का प्रमाण भी, अलंकृत ईंटों का प्रमाण भी हमें कहाँ से मिलता है? कालीबंगा से। और जुते हुए खेत का प्रमाण भी हमें कहाँ से मिलता है? कालीबंगा से ही मिलता है। और हवन कुंडों के प्रमाण भी हमें कहाँ से मिलता है? कालीबंगा से मिलता है। और मिट्टी से बनी मोहरों का भी साक्ष्य हमें कालीबंगा से ही मिलता है। और भूकंप यहाँ तक यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यह सभी क्या है आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट, इनको ज़रूर याद रखिएगा एग्जाम के दृष्टिकोण से कि भूकंप का प्राचीनतम प्रमाण भी आपका कहाँ से मिलता है? कालीबंगा से ही मिलता है। तो यहाँ पर हमारे पच्चीस प्रश्न समाप्त होते हैं। आशा करती हूँ आपको मेरे वीडियोस पसंद आए होंगे। और बाकी के जो है वीडियो POLITICAL SCIENCE की मैं शाम तक को डाल दूँगी और आप लोग मेरे वीडियोस को देखा करें, अपने और भी लोगों से शेयर किया कीजिए ताकि लोग और भी लोग अपनी तैयारी अच्छे से कर सकें। और जो भी लोग प्लीज़ मेरे वीडियोस को देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, प्लीज़ मेरे वीडियोस को सब्सक्राइब कर लें, मेरे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें। Thank you very much.